दोस्तों प्रणा, प्रणामी एग्रोवेक्ट की यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जिनोंने अफला टोक्सिन के ऊपर अपनी रिपोर्ट पबिश करी है। जिन्होंने specially कहा है कि agriculture crops के कारण फसलों के कारण ऐसे ऐसे जिवान हमारे शरीर में एनिमल्स के शरीर में प्रवेश कर रहे हैं जिसके कारण यह specially mentioned किया गया है मैं आपको liver cancer तक liver cancer हो रहा है यह उसका photo है microscopic photo यह ज्यादा तर बिनोला और बिनोले की खल में ज्यादा तर पाया जाता है यह special इन्होंने मैंशन भी कराने आपको दिखाने कोटन सीड यह देखे स्पेशल इन्होंने मैंशन करका कोटन सीड नेशनल कैंसर इंस्टिटूट की रिपोट है कोटन सीड इन्होंने स्पेशल इवेंशन करा है इसमें और यह पीनिट्स में भी पाया जाता है एगरिकल्चर प्रॉप्स दोस्तों यह जो फसल है यह जादतर गर्मी में होती है और वर्षक वज़े से इस पर जिवानों का फंगस का बाहरी जो बैक्टिवियास का आसर बहुत जादा होता है उसके कारण किसान भैयों को इस पर दवाईयों का खर्चब बहुत जादा आता है जिसके कारण उसका असर जिवानियों का भी अशर दवाईयों का वी असर उस Pan Tilly कि अदर जिसके कारण इसमें अफला टोक्सिन और माइको टोक्सिन ये दो वाइरस हैं जिसकी स्ट्रेंथ इस रो मेटीरिल के अंदर उत्पाद के अंदर जिससे हमारी खले बनती है हमारा पशु आहर बनता है पशु आहर जरूरी नहीं ये सिर्फ कोटन सीड में ही एक सारी फसलों में ही आ रहा है दीरे क्योंकि हर फसलों में ही स्प्रे हो रहा है कोटन सीड में ज्यादा होता है स्प्रे बजाए की सोयाबीन के बाजरे के कोटन सीड में स्प्रे ज्यादा किया जाता है परना कि सबसे पहला काराण तो हो गया ही कि किसानों कि मजबूरी हो गई है अपनी फसलों को बचाने के लिए कि उसको ज़्यादा स्प्रे करना पड़ता है। अपने गुदाम में इसको स्टोर करना पड़ेगा उस स्टोरेज में भी इसके अंदर मोश्चर रहता है नमी रहती है नमी की वज़े से इसके अंदर फंगस बैक्टीरिया पनपते रहते हैं महिनों दर महिनों इसके अंदर बैक्टीरिया और फंगस पर पनपते रहते हैं य ये दोनों आपकी घर पहुच कर आपका जब पशु इसने खाता है तो उनकी रोग प्रतिरोधक्षमता भी कम होती हैं, उनकी बिमारीयों की संख्या भी बढ़ती हैं, ये कई तरह की बिमारिया भी लेकर आते हैं और इसका असर हमारे दूद में भी आता है और वही दूद हम मनुष्य की बोड़ी पर भी पड़ता है तो हमारी कमपनी प्रणामी एग्रोवेट लेकर आई है प्रणामी मिल्क प्लस पशु आहार जिसके अंदर हमने इसका संपूर्ण समाधान देने की पूरी-पूरी कोशिश करी है दोस्तों यह है टॉक्सिन बाइंडर जो अफला टॉक्सिन और माइको टॉक्सिन के पार्टिकल्स को जो उसके अंदर है उनको बाइंड करके इसका नाम है टॉक्सिन बाइंडर उनको बाढ़ के गोबर के थुरू बोड़ी से बाहर कर देता है जिससे आप 80-90% सुरक्षित हो जाते है जो 20% बच गया उसको हमारा आयरुवेद संभाल लेता है दोस्तों यह हल्दी यह इम्म्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है यह शरीर में रोग परती रोधक शमता को बढ़ाने का काम करती है यह हमारी आयरुवेद की बहुत बड़ी देन है इसे ना भूले यह भी हम अपने पशु आहार में बहुत अच्छी तरीके से एड़ करते हैं तो यह दो चीजे माइको टोक्सिन और अफला टोक्सिन को जड़ से खतम कर देती हैं तो यह पशु आहार आपको इन जिवानों से तो रक्षा देगा ही देगा साथ में हम इस पशु आहर में डालते हैं बाइपास फैड बाइपास प्रोटीन आईरुवेद में आ जाएं तो आईरुवेद से हम लेते हैं इसमें शतावर अश्वगंदा मेथी आवला जो आपके पशु की बोड़ी की इम्म्यूनिटी को लगातार बढ़ाएगा ब्यात को ब्यात दर ब्यात उसका दूद बढ़ेगा हर साल दूद होगा हर साल बच्चा होगा डेरी फार्मर को मजबूती मिलेगी डेरी फार्मर का फाइदे पे फाइदा होगा पशु पालक को हर तरीके से मजबूती मिलेगी हर गर में घी मक्षन होगा इसी के साथ मैं आप से एक ही निमेदन करूँगा एक बार आप हमारा ये प्रोडक्ट अपने घर पर मंगाए और जिस तरीके से मैं आपको बताऊँ उस तरीके से आप इसे खिलाए आपको 40% खले और 60% ये मिल्क पलस पशु आहर मिक्स करना है और उसे अपने पशु ओदेना है उधारन के तोर पर अगर आप 6 किलो पूरे दिन में खलो का इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको डाई किलो खले और साड़े तीन किलो ये प्रणामी मिल्क पलस पशु आहर का इस्तमाल करना है और इसे मिलाकर 3 किलो सुभए और 3 किलो शाम को देना है तो देखिए आप इन तरीके के जिवानों से भी शुरुप्षित हो जाएंगे और आपका पशू स्वस्त भी रहेगा उसे modern science का भी सहरा मिल गया और आयुर्वेद का भी सहरा मिल गया दोस्तो इसी आशा के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ प्रणाव दोस्तो आपका प्यार इसी तरीके से मिलता रहे तो आप में को comment box में लिख कर जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आने वाले दिनों में आप किस तरीके का वीडियो किस टोपिक पर देखना चाहते हैं किस तरीके की जानकारी और लेना चाहते हैं वो भी जरूर लिखे इस चैनल को subscribe जरूर करें और अपने किसान भाहियों में share करें ताकि उनकी पशू के परती जागरुकता बढ़े यही अमारा विजन है और मिशन है कि एक अच्छा पशू आर जो एक international standard का हो जिससे हमारी आने वाली breed भी सुदरे और दूद का production भी दिनों दिन बहुत जादा बढ़े प्रडा